Hello guys, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel.
Guys देखिए आज जुम्मे का दिन है। वैसे तो ब्रेकफास्ट वगैरह कर लिया था, अभी मैं ना रेशन निकालने के लिए बैठ गई थी। वैसे ना रेशन ख़त्म हो गया था घर में, तो अभी मेरे हस्बैंड ला कर दिए हैं, तो मैं निकाल रही हूँ। Okay Urooj, help me, help करो। हम्म देखिए उरूज मेरी हेल्प कर रहे हैं।
ये दो ये देखो, ये साबुन, ये धोने का, कपड़ा धोने का में, ये देखो, ये ये चीज करने का, ये लो।
हम्म साबुन है, अच्छा हम्म ये क्या है?
ये क्या चीज है?
नमक।
नम नमक।
आपको सब पता है?
ये देखे,
आपको सब पता है?
ये मसाला,
ये मसाला है, अच्छा।
ये चौकस, चौकस,
अरे वाह, उरूज का क्या है?
चौकस।
अच्छा चलो अभी दूसरा निकालो।
ये फली देखो, ये फली फलिया
ओके फली
थैले से बैठ कर निकालते।
बैठ के निकालते।
ये है, ये मसाला
कौन सा है? ये भी मसाला है।
गिनती पकाला।
ये क्या है?
ये क्या है?
क्या है ये?
क्या है?
आपको नहीं पता?
नहीं पता है।
जीरा है।
जीरा, जीरा पानी हो।
ये ये क्या है?
ये ये साबुन है। ये ये भी, वो भी जीरा पानी में।
हाँ ठीक है। ये क्या है?
ये क्या है?
ये क्या है?
ये क्या है? हाँ, मुझे मालूम है।
क्या है? क्या है?
ये पे मुंह है।
इमली।
ये भी चाय है, ये ये भी फली।
अरे रे रे, दाल है, दाल, दाल है वो।
हाँ,
और
और ये ये
अरे ये तो बोलना ही भूल गए, ये बोलना ही भूल गए ना।
हाँ उसको
हॉर्लिक्स और ये है शक्कर। फिनिश फिनिश हो गया क्या है?
चॉकलेट
ओके, तो चलिए अभी सारी चीज़ें ना डब्बे में डाल के रखते हैं।
डब्बे में डालते चॉकलेट चॉकलेट
वैसे तो इतना जो भी राशन है वो आराम से महीना डेढ़ महीना चल जाएगा।
बूट बूट का चॉकलेट बूट का चॉकलेट
हम्म बूस्ट चाहिए।
खोलो ये खोलो खोलो मैं।
ओके ओके। अरे उसमें नमक डालना है बेटा, वो दे दो डब्बा, मैं दूसरा दूंगी आपको। लाओ,
अरे नमक का, अरे छोड़ो छोड़ो नमक नहीं आता आता तुम्हारा नहीं आता।
आपको नहीं आता बेटा। अरे गिर जाएगा गिर जाएगा, हल्का हल्का।
छोटा डालता हूँ।
गाइस राशन वगैरह सब कुछ मैंने डब्बे में डालकर रख दिया है।
ओके डाल दो।
अभी देखिए यहाँ पर मैं तहारी बनाने लगी थी। बहुत दिनों से ना तहारी खाने का मन था, तो सबकी फरमाइश पे मैं यहाँ पर बना रही हूँ मट, मटन की तहारी और साथ में बना रही हूँ कद्दू की खीर। इसके अंदर ना मैंने कद्दू को डाल दिया है और साबूदाने जो थे ना भीगे हुए वो भी डाल दिए हैं। इसकी रेसिपी मैं ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ, बहुत ही अच्छी रेसिपी होती है। वैसे मैंने यहाँ पर चटनी बना ली है, अभी अदन भी डाल दिया है मैंने, चावल भी डाल दिए हैं अखनी के अंदर। बस दम होने के बाद हमारी तहारी रेडी है। वैसे नमाज़ हो चुकी थी, अभी तहारी मैंने गर्मा गर्म निकाल ली है लंच करने के लिए और माशाल्लाह से खीर भी रेडी है। खाना वगैरह खाने के बाद उरूज का बहुत मन हो रहा था cake बनाने का, cake खाने का, तो मैंने वो प्रिपरेशन स्टार्ट कर ली। यहाँ पर मैं डबल बॉइलिंग मेथड से ना आ, क्रीम डाल लिया, हैवी व्हिपिंग क्रीम डाला है, इसके अंदर ब्लैक चॉकलेट डाला है, डार्क चॉकलेट डाला है। इसको मैं अच्छे से एक गनाश रेडी कर लूँगी, चॉकलेट गनाश। उसके बाद ना मैंने जो प्रीमिक्स आप लोगों के साथ मेरे एनिवर्सरी हॉल में शेयर किया था ना, वो मैं बनाने वाली हूँ। तो वैसे यहाँ पर चॉकलेट अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और मैंने टिन को ना, cake टिन को भी अच्छे से ग्रीस कर लिया था ऑयल से। ये वही प्रीमिक्स है, ये वनीला प्रीमिक्स है, आपको चोको प्रीमिक्स भी मिल जाएगा। इसके अंदर ऑलरेडी सारी इंग्रेडिएंट्स होती हैं, जैसे कि baking powder, baking soda, sugar, मैदा, सब कुछ रेडी होता है। बस आपको इसके अंदर मिल्क ऐड करना है। वैसे मैंने एक कप प्रीमिक्स लिया है, उसके अंदर एक कप मिल्क ऐड कर रही हूँ। ये इनफ था वन कप प्रीमिक्स के लिए, one cup milk is enough, okay है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इसके अंदर मैं ऐड करूँगी दो टेबलस्पून ऑयल।
इस प्रीमिक्स के पैकेट के अंदर ये हाफ के जी का प्रीमिक्स पैकेट है, तो आपको आराम से दो बार cake बना सकते हैं आप अगर टू फिफ्टी ग्राम्स का बना रहे हैं तो। देखिए ये अच्छी रिबन कंसिस्टेंसी में आ गया है। तो मैं cake मोल्ड में ये डाल चुकी हूँ। अभी मैंने अवन को भी प्री हीट करने के लिए रख दिया था। अवन प्री हीट हो चुका है। अभी मैं इसके अंदर cake मोल्ड को रख लूँगी। वैसे प्री हीट अवन है तो बहुत केयरफुली रखना होता है। मैं पहले रैक रखूँगी, उसके ऊपर cake टिन को रखूँगी। तो यहाँ पर मैंने अवन के जो ग्लव्स होते हैं वो डाला है, तो बिल्कुल सेंटर में रखना है। अभी इसको मैं ना ट्वेंटी मिनट्स पे वन एटी डिग्री सेल्सियस पे कन्वेक्शन मोड पे डाल दूँगी। Convection mode one eighty degree Celsius twenty minutes के लिए मैंने इसको स्टार्ट कर लिया है। तो जब तक ये cake बन जाएगा, हमारा जो गनाश था उसको भी मैंने फ्रिज में रख लिया है, वो भी ठंडा हो जाएगा। सेट होने के बाद उसको भी हम लोग ये करेंगे। तो देखिए यहाँ पर cake अच्छे से बेक हो रहा है, आप लोगों को दिख रहा होगा। तो cake <laughs> एक्चुअली टेन मिनट्स में ही बेक हो गया था। अगर आप भी कोई रेडीमेड प्रीमिक्स बना रहे हैं तो आप टेन मिनट्स में ही इसको आराम से बना सकते हैं, ट्वेंटी मिनट्स का वेट करने की ज़रूरत नहीं है। वैसे स्कीवर देखिए क्लीन निकल रहा है, cake एकदम परफेक्टली बेक हो चुका है। अभी मैं आपको इसका जो है ना बेकिंग पेपर निकाल देती हूँ ऊपर से। इजी cake है बनाना, बहुत आसान है इसको। अगर आपके भी घर में बच्चे हैं तो आप भी इसको इजीली बना सकते हैं। वैसे मैं कभी भी ना सारे जो इंग्रेडिएंट्स है वो मेजर करके लेती थी, बट इस बार मैंने रेडीमेड प्रीमिक्स ही लिया था। तो देखें बहुत सॉफ्ट और बहुत ही फ्लफ़ी, बहुत अच्छा बना था। अभी जो हमारा गनाश था वो भी रेडी है। तो चलिए अभी मैं इसको डेकोरेट कर लेती हूँ।
Wow, it's turned out beautiful.
Hey, मैं बना तू।
Wait, wait, wait.
अरे बना तो मैं, अरे बना तो,
Wait बेटे।
अरे बना तो मैं, छोड़ो। गाइस बोले है, बोलो।
हम्म गाइस यहाँ पर देखें Urooj cake की डेकोरेशन कर रहे हैं।
गाइस उन्होंने केक कर रहा है।
ओके अभी इसको अच्छे से फैला दो। रुको बेटा एक मिनट।
क्या हुआ? तुम्हें करना?
हाँ
हाँ, दो दो।
देखिए गाइस, उरूज cake बना रहे हैं। कहाँ पे है उरूज?
इधर पे।
यहाँ देखो। हम्म अच्छे से डेकोरेशन करो,
ओके।
इधर भी करो, इधर इधर और थोड़ा और थोड़ा डालो।
फिर वो फिर भी तुम जाओ इधर, मैं कल तो लो, मैं जाओ।
हो गया
नहीं होगा,
हो गया, चलो फिनिश करो जल्दी।
जल्दी।
अभी ये चोको चिप्स डालो, ऐड करो जल्दी।
यहाँ पर देखिए गाइस।
यहाँ पर देखिए गाइस, उरूज ने cake बनाया है। वाह, आपको मजा आ रहा है cake बनाने में? बताइए, बोलिए आपके ऑडियंस को।
ओके, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो।
तो लाइक करो, बोल दो।
दे
Okay, are you ready Urooj? Okay, चलो कट करो cake. Happy birthday, happy birthday Urooj, advance happy birthday, happy birthday Urooj. अरे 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 अरे, ऐसा नहीं कट करना।
हैप्पी बर्थडे आयशा।
ओके ले लो cake, तुम खाओ बेटा। कैसा बना है cake? हाँ, yummy, you like it?
हम्म मैं बात खा रहा हूँ।
गाइस देखिए cake बहुत ही सॉफ्ट बना है, बहुत ही अच्छा बना है, टेस्टी बना है। सो, आप भी ये रेसिपी ट्राई कीजिए। Thank you.
Thanks for watching guys. वैसे वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें गाइस। Thank you. मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।